वेलकम टू लर्नो साइंस दोस्तों आज हमनों बात करेंगे समुद्र के अंदर चिपे दस रहसमी चिजें जिसे देख करा आज चिपेत हो जाएंगे समुद्र जितने शांत नजर आते हैं वो उतने ही ज्यादा गहरे और रहस्यों से भरे हुए है समुद्र को हम जितना एक्स्प्लोर करते हैं उतना ही ज्यादा हिरान होते हैं चाहे वो महान टाइटानिक हो या फिर मारियाना ट्रेंच ये तो मानना ही पड़ेगा कि समुद्र के अंदर बहुत कुछ ऐसा है जिसके बारे में पता करना बहुत पश्किल है लेकिन बहुत सी चीजें हैं जो सामने आ चुकी है और वो इतनी ज्यादा हैरान करने वाली हैं कि आप अपनी सीट से उचल पड़ेंगे इस वीडियो में हम बात करेंगे समुद्र से निकली टॉप टेन अमेजिंग तिंग्स के बारे में वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल टीको सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें अभी तक महान अटलांटिस शेहर को ढूंडा नहीं जा सका है लेकिन इस लिस्ट की शिरुवात करेंगे वैसे ही एक शेहर से इस लिस्ट में आपको कई शेहरों से गुजरना पड़ेगा ऐसा माना जाता है कि नॉर्थ सी के अंदर मिला ये शेहर लगभग 8500 साल पहले नॉर्थ सी में डूबा था ये स्कॉटलेंड से लेकर डेन्वाक तक फैला हुआ था और इसे यूरोप का दिल तक कहा जाता होगा लेकिन जल्द ही ये सब खत्म हो गया और ये समुद्र की गोद में समा गया ये अगर अभी इस समय रियल दुनिया में मौजूद होता तो एक ग्रेट ब्रिटेन का यूरोप से जोड़ रहा होता जो कि यूरोप को और भी शक्तिशाली बनाता अभी इस पर पूरी तरह से रिसर्च की जा रही है नौ, लोकोमोटिव ग्रेवियार्ड 1985 में पॉल हैपलर नाम का एक शक्स जब समुद्र की मैकनो मीटर से मैपिंग कर रहा था तब उसे एक ऐसी चीज मिली जिसे देखकर पूरी दुनिया सनु रह गई वहाँ लाशों से भरा एक ट्रेन का एंजन था उसे नाम दिया गया लोकोमोटिव ग्रेवियार्ड जब उन लोकोमोटिव पर रिसर्च की गई तब ये पता चला कि वे 1850 के दौरान के थे जब उन पर और भी ज्यादा रिसर्च की गई तब ये निकल कर सामने आया कि बॉस्टन से मिड अट्लांटिक की तरफ ले जाय जा रहा था दोस्तो तब ही कोई तूफान आया और वो लोकोमोटिव लोगों को अपने साथ ही लेकर समुद्र की गोद में समा गया ये लोकोमोटिव के वल 15 टन कही थे ये हादसा काफी हद तक टाइटानिक जैसा ही था लोकोमोटिव काफी शांदार थे और अब उन्हें संभाल कर म्यूजे में रख दिया गया है दोस्तों ये ब्लू होल 1971 में ढूंडा गया था ये एक नाचुरल सिंक होल है और अब तक रिकॉर्ड किये गए सबसे बड़े सिंक होल में से एक है ऐसा माना जाता है कि ये आईसेज के दोरान एक कुफा के यहाँ पर होने के कारण बना था ये लगभग 300 मीटर के एरिया में फैला है और लगभग 125 मीटर गहरा है लोग दूर दूर से इसमें डाइविंग करने आते हैं हलांकि ये बहुत खतरनाक है लेकिन विशेशग्य की मदद से इसे किया जा सकता है आप एट्लांटिस के खोई हुए शहर की कहानी के बारे में तो जानते ही होंगे दोस्तो वह शहर तो अब तक नहीं मिल पाया है लेकिन समुदर के अंदर उसका रास्ता सरूर मिल गया है ऐसा लोगों का मानना है बीमनी रोड बहामास के पास इस्तित है ये लोगों के नजरों का केंद्र बन चुका है पानी के अंदर बना ये रोड काफी खुबसूरत है और लोग इसे देखने के लिए काफी दूर दूर से आते हैं कुछ लोग तो सीधा इसे अटलांटे से जोडते हैं अलांकि इस बारे में अर्थ तक कुछ भी साबित नहीं किया जा सका है ये पानी के अंदर बस 6 फीट गहरा है इस करण कोई भी इस तक आसानी से डाइब लगा अगर पहुंच सकता है ये खजाने एक ट्रेजर हंडर के हाथ लगा था जिसका नाम जे था फ्लोरिडा के तट पर मिले इस खजाने की कीमत लगभग आधे बिलियन डॉलर के बराबर थी जब जे मिसकोविच ने इसे ढूंडा तब वे जानता था कि उसे एक जैकपॉट मिल गया है लेकिन वो ये नहीं जानता था कि आँके एक कानूनी लड़ाई अभी लड़नी बाकी है उस खजाने में बहुत सारी जूलरी थी त्योंकि बहुत ज्यादा कीमती थी जे मिसकोविच जिसने ये ढूंडा था वे मीडिया में च्छा गया और इसके बाद फेडरल सरकार को इसमें इन्वाल्व होना पड़ा उन्होंने जे पर उसे ना बेचने का प्रतिबंद लगा दिया जे करजे में डूबा हुआ था और वे ये प्रतिबंद सह नहीं पाया उसने खुद खुशी कर ली आज तक कोई ये नहीं जान पाया कि इतना खुबसूरत ख़ाना वहां कैसे आया जून 2011 में स्वीडन की ट्रेजर हंटिंग टीम ने समुदर के अंदर तलाश करते हुए जो देखा वे उनके लिए हैरान करने वाला था वो समय बटलीक सागर में थे और उन्होंने वहां देखा कि एक सतर मीटर लंबी आकरिदी का कुछ समुदर के अंदर है उसका उन्होंने नाम रखा बाटलीक सी अन्मोली ये अंदर से इस तरह का था कि कोई भी उसके अंदर आसानी से बैठ सकता इसके बारे में अर्थ तक केवल थियोरीज ही चल रही है कि ये आखिर क्या हो सकता है कुछ लोग का मानना है कि ये कोई एलियनशिप है और कुछ लोग ये भी मातने हैं कि ये सुकेन शेहर का हिस्सरा होगा दोस्तों ये तो मानना ही होगा कि जितने शहर अभी प्रित्वी पर मौजूद नहीं है उससे ज्यादा शहरों को समुद्र निगल चुका है लेकिन दुख की बाद ये है कि उनका पता नहीं चल पाया है अलेक्जांड्रिया के पौरान एक शहर भी उन्हीं शहरों में से एक है जिन्हें समुद्र निगल गया था लेकिन 1998 में इसे फिर से ढूंद लिया गया ये शहर इजिप्ट का एक शहर था ऐसा माना जाता है कि लगभग सोला सो साल अपने भरे पूरे अस्तित्व में समुद्र में डूब गया था जब इसे ढूंडा गया तब इसमें इसे एक से एक रहस्तमई चीजें मिली जो कि उस वक्त के शांदार इतिहास को बताती थी उस शहर में एक महल भी मौझूद था जो कि किसी रॉयल पैलेस जैसा था उसके फ्लोर मार्बल के थे और इस महल में बहुत ही अकरशक नकाशी की गए थी समुद्र के अंदर इतनी रहस्तमई शहर देखकर सभी सक्ते में आ गये थे उस शहर में एक स्टैच्यू भी मौचूद था जो कि लगभग दोहजार साल पुराना था विग्यानिक अब तक ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ये किस प्रकार का शहर था और इसे किस ने बसाया था तीन, सीक्रेट अंडर सीर रिवर रिसार्च करने वाले लोगों ने प्रकृती का एक ऐसा अनूठा रहस समुदर के अंदर ढूण निकाला है जिससे देखकर हर कोई हैरान रह जाएगा क्या आप सोच सकते हैं कि समुदर के अंदर भी कोई नदी बह सकती है ये समुदर में मिलने वाली सबसे आश्चर रेजनक वस्तों में से एक है ये नदी पाई गई है ब्लैक सी के अंदर ये नदी लगभग आधा मील चोड़ी है और लगभग 115 फीट गहरी है ये समुदर के अंदर से बहती है ऐसा हो पाया क्योंकि समुदर का और नदी का पानी अलग अलग तत्वों का है समुदर का पानी कम नमक वाला है वहीं नदी का पानी जरूरा से ज़्यादा नमक से भरा है ऐसा होने के कारण ये नदी समुदर के साथ नहीं मिल पाती और समुदर के अंदर से बहते हुए दूसरी जगह पर जाकर मिलती है ये अपने आप में ही एक अनूठा द्रिश्य है समुदर में मिलने वाली हर चीज की तरह इस शहर ने भी हमें हमारे दिहास के बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया था ये बारे में पर से बारे में पर स्थिर्द था ये तब बना था जब आइस एच लगबख खक मही उआ था इस शहर के अंदर पाए गए अफशेशों, बरतनों और फरनीचर को जाजने के बाद ये बदा चल पाया अब तक ये मना जाता है कि दुनिया में मौझूद सबसे पौरानिक शहर मेंसब वटामिया में बसाया गया था लेकिन ये शहर जो खंबत के खाड़ी में मिला था ये उन शहरों से भी 5500 साल पुराना था जो कि दुनिया के सबसे प्राचीन शहर माने जाते थे विग्यानिकों ने और जांच की और ये पाया कि इस खोई प्राचीन शहर में रहने वाले लोग ज़रूर भारत और पाकिस्तान में तीन हजार बीजी हडपा के दोरान बसी हडपा सब बता के लोगों के फूरवश थे हलांकि अब तक एक रहस्य है और विग्यानिक अलग-अलग मत के साथ इस बारे में सोच रहे हैं आपको क्या लगता है कमेंड करके जरूर बताए एक इंचिन कम्प्यूटर अंटी के थेरा अब हमारी लिस्ट में पहले नंबर पर है सबसे चोखाने वाला पौरानिक कम्प्यूटर अंटी के थेरा जब ये मिला तब विग्यानिक समझ ही नहीं पाएं कि आखिर है क्या उन्हें शिरुवाती दौर में लगा कि ये किसी प्रकार का सिंहासन है इसे साल उन्ने सुमें पाया गया था इसकी जाँच के शुरुवाती दौर में इसे एक सिंहासन या फिर एक कुर्सी और मेस के नजरिये से देखा जा रहा था लेकिन जब इसे अंदर से जा चक्या तब सभी हैरान रह गए ये एक कम्प्यूटर था एक और आण एक कम्प्यूटर ये काफी वसंदार था जिसे देखकर ये अंदाजा लगाया जा रहा था कि ये संपुर्ण कम्प्यूटर है जबकि ऐसा नहीं था ये एक बड़े से कम्प्यूटर का एक छोटा सा भाग था ये उस बड़े से कंप्यूटर के साथ मिलकर खुद को बनाने वालों के लिए जोतिश गणनाप करता था इसका काम ये था कि अंतरेक्ष में होने वाली घटनाओं पर नज़र रखे और कुछ भी हो तो इस उचित करे वे गयनिकों का ऐसा मानना है कि ये कंप्यूटर साल 2005 बिफोर क्रैस्ट के समय बना था उस समय किसी भी ऐसे कंप्यूटर के बारे में सोचना ही काफी मुश्किल है हलांकि ये हैरान करने के साथ साथ आकर्चक भी है तो दोस्तों ये दी समुदर के अंदर से निकली हैरान करने वाली चीज़े आपको सबसे ज्यादा रहसा में ही क्या लगा हमें कमेंट करेंके जरूर बता है